नई माँ बनी है तो जानिए ब्रेस्ट feeding का सही तरीका और पांच ज़रूरी सावधानियाँ। जब आप पहली बार माँ बनती हैं, तब आपके लिए मातृत्व और बच्चे से जुड़ी सभी बातें नई होती हैं। इन्हीं बातों में से एक बहुत ज़रूरी बात है बच्चे को सही तरीके से दूध पिलाना। अक्सर माताओं को सही तरीका पता नहीं होता है, जिससे बच्चे को दूध पीते समय कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे उनकी नाक दबना, जिससे उन्हें सांस लेने में दिक्कत आती है, कान का दबना आदि। नवजात शिशु अपनी समस्या बता भी नहीं सकते, ऐसे में माताओं को ही बेबी feeding कराते वक्त कुछ सावधानियां बरतने की ज़रूरत होती है। तो आइए जानते हैं कि बेबी को फीड करवाते समय आपको किन बातों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। उसके पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर चैनल में आप पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए बताते हैं आपको कि बेबी को फीड करवाते समय किन बातों का ध्यान देना जरूरी है। नंबर एक है, स्तनपान के दौरान अपने बच्चे का सिर उसके छाती से ऊंचा या 45 डिग्री के कोण में रखना चाहिए, इसलिए बैठकर स्तनपान कराना उचित होता है। नंबर दो, लेटे लेटे ही स्तनपान कराने से कान के इन्फेक्शन का खतरा दो गुना बढ़ जाता है। उसी प्रकार बोतल से दूध पीने वाले बच्चे का सिर तकिए पर ऊंचा उठाकर ही बोतल देनी चाहिए। नंबर तीन, शिशु को दूध पिलाने के बाद एकदम बिस्तर पर नहीं लेटाना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो शिशु पिया हुआ दूध मुंह से निकाल सकता है। शिशु को दूध पिलाने के बाद उसे कंधे पर लेकर उसकी पीठ पर धीरे-धीरे हाथ फेरें, इससे बच्चे के पेट में दूध का पाचन अच्छे से होता है। नंबर चार, दूध पिलाने के तुरंत बाद यदि अपने शिशु को बिना डकार दिलाए लिटा दिया है तो कई बार डकार के साथ दूध निकलकर शिशु की श्वास नलिका से होते हुए फेफड़ों में प्रवेश कर जाता है और शिशु की जान को खतरा हो सकता है। नंबर पाँच, बच्चे को जन्म के बाद उसे माँ का दूध पिलाना चाहिए। बच्चे के लिए माँ का दूध जीवनदायिनी शक्ति होता है और बच्चे को कई रोगों से बचाता है। बच्चे को दो से तीन घंटे के अंतराल से जब भी वह रोए स्तनपान कराना सर्वोत्तम है। तो ये थी कुछ पांच बातें जिनको ध्यान रख के आपको बच्चे को फीड कराना है। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ में। जय माता दी।